वेलकम टो केफो स्टाडीज तो आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर नमबर 6 इंटीजर्स तो आज हम पढ़ने वाले हैं एक्सराइज नमबर 6.1 का कोशन नमबर 4 तो चलिए स्टार्ट करते हैं एज highlighting figure is a vertical number line representing integers observe it and locate the following points तो देखिए यहां पर यह जो vertical number line है इसको हमें observe करना है और यहां पर फिर हमें क्या करना है इस number line को observe करके जो नीचे अब points है उन चीजों को locate करना है तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले यहां कहा गया है कि if the point D is plus 8 तो हमें बताना है which point is minus 8 तो यहां पे कहा गया है कि यह जो D है यह plus 8 है हमें बताना है कि minus 8 कौन सा point होगा तो देखो सबसे पहरे तो देखते हैं 0 क्या होगा तो यहां से अगर मैं 8 steps इदर आजाओ नीचे की तरफ यह कौन सा step है यह वाला यह है 7 यह है क्या यह 6, यह 5, यह 4, यह 3, यह 2, यह 1 और यह जो O point है यह क्या है यह 0 है अब हमें 0 मिल गया कि यह point है हमारा 0 है अब बताना है मैं minus 8 क्या होगा तो minus 8 क्या करना होगा नीचे और आएंगे 8 steps है ना तो 8 step अगर हम यहां से नीचे आए तो यह क्या होगा minus 1, यह minus 2, यह minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, minus 8 है ना यह F point आप देख रहे हो यह होगा minus 8 है ना तो यही आप यहां लिख देंगे कि F क्या है F point है यहां पर minus 8 तो answer यही आएगा F is minus 8 next देखिए is point G a negative integer और a positive integer तो देखिए यह जो G है यहां पर G क्या है? G है यहां minus 6, एक बार मैं यह मिटा देती हूँ G क्या है? minus 6 है, है ना तो यह क्या है? यह एक negative integer है तो आप यह यहां लिख दोगे, नीचे की तरफ आ रहा है ना 0 से तो इसलिए यहां पर जितने भी integers हैं, वो negative integer है next पर आते हैं, देखिए right integers for point B and E तो B और E हमें बताना है कि वो कौन से integers हैं तो देखो B क्या है? 0 से उपर है, मतलब positive integer होगा और कितने steps उपर है यह? यह 1, 2, 3 और 4 है ना? तो क्या हो जाएगा यह? यह होगा, B होगा यहां 4 और E क्या होगा? E को आप count करें count करेंगे तो E 10 steps नीचे आ रहा है मतलब यह क्या होगा? minus 10 होगा है ना? तो आप यही लिख दो, B is 4 and E is minus 10 next पर आते हैं which point marked on this number line has the least value तो least value किसकी होगी इस number line पर जितने भी points दे रखे हैं सबसे कम value किसकी होगी? तो जो सबसे नीचे होगा उसकी उतनी कम value होगी है ना? वो उतना negative होगा तो सबसे नीचे कौन है यहां पर? E है ना सबसे नीचे? अभी बताया था points in decreasing order of value तो decreasing order of value में हमें लिखना है तो देखो decreasing order में कैसे लिख सकते हैं? आप as it is लिख सकते हो सबसे उपर क्या है? D फिर उससे कम value होगी C की फिर B की है ना? अप इस तरह लिख सकते हो D C B A H G F E है ना? उपर से नीचे तक आप रेंज कर दीजे एक बर values भी रेख लेते हैं सबकी क्या होंगी? D होगा plus 8 C है plus 5 B है plus 4 A है plus 2 O है 0 H है minus 2 G है minus 6 F है minus 8 और E है minus 10 तो lastly हम क्या कर देंगे? arrange कर देंगे इनको descending order में या decreasing order में So thank you for watching आज की class के लिए बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे like करें इसे share करें और हमारे चैनल को subscribe करें and hit the bell icon जिससे हम जब भी एक नई वीडियो डालें तो उसका notification आप तक सबसे पहले पहुँचे Thank you आप अपने doubts, suggestions और आपको जिस भी topic पर वीडियो चाहिए